नमस्कार मित्रो मैं प्रूफेसर डॉक्र दिनेश कपता आज आपके सामने हाजिर हूँ हूँ मैं कुछ सुक्तियों को लेकर कुछ पंक्तियों को लेकर जो आपके जीवन में बहुती महत्पूर्ण साबित होगी कि जीवन में हमेशा ये बाते आपको आगे बढ़ने के कि जैसे कि चुनुतिया कितनी भी बड़ी हो आप क्यूंकि वक्त कीजेगा उसको उसको स्विकार कीजेगा mutant कि वह बदलने के लिए आते हैं वह आपको बदलने के आपका माहुल बदलने के लिए आते हैं, तो चुनोतियों को accept कीजेगा और देखिए कितना जबर्जस motivation आपको मिलता है उससे, जो काम्याभी रास्तों से मिल जाए, उसका मज़ा भी क्या है, जो काम्याभी रास्तों से मिल जाए, रास्तों पर मिल जाए, जो आसानी से मिल ज हराने में हराने का इंतजार कर रही हो और आप उन्हें जीत कर दिखाए जब क्रिकेटर खेलता रहता है क्रिकेट जब उसके हाथ में बल्ला होता है बैठ होता है तो सामने ग्यारा लोग उसको आउट करने के लिए बैठे रहते हैं ग्यारा लोग फिल्डिंग लगाते हैं उ भराने का इंतजार कर रही हो और आप उन्हें जीत कर दिखा यह जो पन्तिया है यह बहुत ही जबर्जस आपको प्रिरिद करती रहेगी यह सफलता कोई शौटकट नहीं होता सफलता की किम्मत चुकानी पड़ती है लोग कहते हैं कि सफलता की कोई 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 शौटकट तो बताइए नहीं साफ सफलता का कोई शॉट कट नहीं है आपको उसकी किम्मत देनी पड़ती है आपका समय देना पड़ता है आपका शरीर देना पड़ता है आपके कई जो चीज को आप बहुत चाहते हैं वो सारा सेक्रिफाइस करना पड़ता है तब जाके सफलता के आपक दीखिये कई लोग है जो सफल बनना चाहते हैं और असफल लोग काम नहीं करना याद रखेगा अगर आपको खुद पर भरोसा है तो दुनिया की कोई भी चीज आपको काम्याब होने से नहीं रोक सकती है सफलता और सकरात्मक लोगों की संगत से ही सफल बन सकती है संगत से ही रंगत बदलती है याद रखे ऐसे लोगों के साथ रहिए जो सफल है जो सकरात अपने सुफलता को इतना बड़ा बना दो हर चिंता छोटी लगने लगे अपने प्रभाव के सरकल को बड़ा बना दो बड़ा बना दो विजेता वही बनता है जो कभी भी हार नहीं मानता जो हार नहीं मानता वही विजेता कहलाता है याद रखेगा इन सारी बातों को इन सारी बातों को आप दिमाद में रखेगा कि विजेता कभी हार नहीं मानते और जो हार मानते वो कभी विजेता नहीं बन पाते है याद रख झाल झाल